आज मैं आपके लिए नवरात्रि व्रत की एक ऐसी रेसिपी लाई हूँ जिसे आप एक बार बनाइए और बड़े आराम से खाइए। दोस्तों, इस रेसिपी को जब आप बनाएँगे ना तो बच्चे बड़े सभी को पसंद आएगी। बिना व्रत के भी आप इसे बनाकर खाना पसंद करेंगे। ये इतनी शानदार है, इसे बनाना बहुत आसान है, बस कुछ चीज़ों का ध्यान देना है। तो आज इस रेसिपी में मैं आपको डिटेल में बताऊँगी कि ये नवरात्रि व्रत का जो स्नैक्स है हम इसे कैसे बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने पाँच बड़े बड़े साइज़ के आलू ले लिए हैं, जो इस तरह से मोटे और लंबे हैं, आप देख सकते हैं। हमें उन्हें छील कर पानी में धो लेना है एक बार। उसके बाद मैंने यहाँ पर ये ग्रेटर लिया है। तो हमें जो ग्रेटर का बड़ा वाला साइड है ना, उससे ही ग्रेट करना है, छोटे वाले साइड से ग्रेट बिल्कुल भी नहीं करना। और आलू अगर आप बड़े लेंगे ना तो आपके लच्छे जो आलू के बनेंगे ना, वो बहुत ही बड़े बनेंगे। तो इस तरह से ऊपर से लेकर नीचे तक प्रेस करते हुए आलू को ज़ोर से दबाएँगे तो जो आलू के लच्छे हैं ना, वो हमें काफ़ी बड़े बड़े मिलेंगे, क्योंकि आलू की साइज़ काफ़ी बड़ी है। तो आपको इसी तरह से ग्रेट करना है। ये एक सिंपल सी ट्रिक है, जिससे क्या होता है, लच्छे बड़े मिलते हैं और देखने में और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो ये देखिए, इस तरह से प्रेस करते हुए मैंने आलू को कद्दूकस कर लेना है और अच्छी तरह से जो है हमारे आलू हैं ग्रेट हो जाएँगे। मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से लच्छे बनकर तैयार हुए हैं। दबाते हुए नीचे तक ले आना है, ऊपर से लेकर नीचे तक आलू के लच्छे हमें इसी तरह से बनाकर रेडी करने हैं। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे आलू के लच्छे कितने फटाफट बने हैं और आपको मैं यहाँ पर साइज़ दिखाती हूँ, क्योंकि हमने यहाँ पर बड़े वाले आलू इस्तेमाल किए हैं तो लच्छे भी इस तरह से बड़े बड़े बनकर तैयार होंगे। मैंने यहाँ पर पाँच बड़े साइज़ के आलू लिए थे। आज की रेसिपी में मेज़रमेंट भी बहुत ज़रूरी है, सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में हमें आलू का ही लेनी है। तो मैंने यहाँ पर पाँच बड़े साइज़ के आलू को इस तरह से कद्दूकस कर लिया है। अब देर ना करते हुए फटाफट मैंने यहाँ पर ठंडा पानी ले लिया था, उस ठंडे पानी में हम आलू के लच्छे डाल देंगे। हमें यहाँ पर इसे अच्छी तरह से वॉश करना है। दोस्तों, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है हमारी जो स्नैक्स है हमें उसे स्टोर करना है। तो उसे स्टोर करने के लिए हमें जो आलू चाहिए वो बहुत क्रिस्पी चाहिए। उन आलूओं को क्रिस्पी बनाने के लिए हम इसको चार से पाँच बार या अगर छः सात बार भी पॉसिबल हो, जब तक आलू का स्टार्च ना निकल जाए तब तक हम इसे धोएँगे। तो मेरी राय से आप इसे छलनी में डालें और रनिंग वाटर से इसे वॉश करें। लाइक चलते पानी में आप इसे वॉश करेंगे ना तो बहुत अच्छी तरह से आलू साफ़ हो जाएँगे। मैंने छः सात बार आलू को साफ़ किया, उसके बाद छलनी में ही रखकर दस मिनट के लिए छोड़ दिया। उससे क्या होता है, जितना भी एक्सेस पानी आलू में होगा ना वो सारा ही छलनी से निकल जाएगा। तो आप इस तरह से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही परफेक्ट रिजल्ट आपको मिलेगा। जब 10 मिनट में बाद आपको लगे कि काफ़ी हद तक आलू जो है ड्राई हो चुके हैं, छलनी से पानी जा चुका है, उसके बाद हम इसे रखेंगे किचन टॉवल पे और इसे बढ़िया से साफ़ करेंगे। आज की रेसिपी में हमें आलू को बढ़िया से ट्रीट करना है और इसे करने में मज़ा भी बहुत आता है। ये देखिए, मैंने किचन टॉवल नीचे भी रखा और उसके ऊपर भी इस तरह से रखकर बढ़िया से इसको नहला धुला कर साफ़ कर लेंगे। आप इस तरह से अलटते पलटते हुए अच्छी तरह से आलू को ड्राई कर लेंगे। सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है दोस्तों। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ, दो तीन बार इस तरह से करके मैंने आलू को ड्राई कर लिया और एकदम परफेक्ट से शाइनी वाले लच्छे मुझे मिलकर तैयार हो चुके हैं, जैसा आप देख सकते हैं। तो बस अब हम इन्हें एक प्लेट में रख लेते हैं। यहाँ पर जो आलू के लच्छों की क्वांटिटी है वो बहुत ज़्यादा है, तो हम इन्हें पार्ट्स में डिवाइड करके फ्राई करेंगे। ये देख सकते हैं आप, एकदम परफेक्टली ये रेडी हो चुके हैं। अब सबसे ज़रूरी चीज़ है तेल का टेम्परेचर। तो मैंने यहाँ पर कढ़ाई में तेल ले लिया है। तेल बहुत अच्छा गर्म होना चाहिए, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। आप देखिए, जैसे ही मैंने एक लच्छा डाला फटाफट से वो ऊपर आ गया। तो बस इसी तरह का तेल गर्म हो और इतने ही लच्छे डालेंगे कि वो बढ़िया से फ्राई हो सके। हमें कढ़ाई में रश बिल्कुल भी नहीं करनी है, इसीलिए मैंने यहाँ पर तीन से चार पार्ट किए थे क्योंकि मैंने आलू बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में लिए थे। हाई फ्लेम पर जब आप अपने लच्छे तेल में डालें तब हमें इन्हें बिल्कुल भी नहीं चलाना है, हम इन्हें छोड़ देंगे। चार से पाँच मिनट के अंदर आप देखेंगे इनमें जो है ऐसे क्रिस्प की आवाज़ आने लग जाएगी और उसके बाद हम इसे टर्न करेंगे। बहुत ज़्यादा टर्न करते हुए हमें आलू के लच्छों को पकाना ही नहीं है, उससे क्या होता है ये लच्छे टूट जाते हैं। तो पहले एक साइड से कुक कर लेंगे, फिर उसके बाद हम इसे टर्न करेंगे हल्का सा और दूसरे साइड से भी कुक करेंगे जब तक इनका जो रंग है बढ़िया सुनहरा सा ना हो जाए और अच्छी तरह से क्रिस्पी ना हो जाए। इसे फ्राई करते वक्त हमें दो चीज़ों का ध्यान देना है, तेल गर्म होना चाहिए और हम इसे हाई फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे। ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। जितना हाई फ्लेम पर हम इसे फ्राई करेंगे उतने ही हमारे आलू क्रिस्पी बनेंगे और ऑयल भी बिल्कुल एब्सॉर्ब नहीं करेंगे। तो अब आप देख सकते हैं बढ़िया सा इन पे सुनहरा रंग आ चुका है। तो अब इन आलूओं को हम छलनी में बाहर निकाल लेते हैं और उसके बाद किसी भी बड़े थाल या परात में आप इसे ट्रांसफ़र कर लीजिए जिसमें आपको मिक्स करने में आसानी हो। तो तीन से चार बैचेस में मैंने यहाँ पर ये सारे ही आलू फ्राई करके रेडी कर लिए हैं। अब उसी तेल में अब फिर से हमें ध्यान देना है, तेल बहुत अच्छा गर्म होना चाहिए, हाई फ्लेम पर होना चाहिए। आधी कटोरी मैंने साबूदाने डाले हैं, कच्चे साबूदाने हैं, हमें इन्हें भिगोना बिल्कुल भी नहीं है। और जब हम इन्हें तेल में डालेंगे तो दो मिनट के लिए हम इसे छोड़ देंगे। आप देख सकते हैं किस तरह से पफ हो रहे हैं, ये बढ़िया से फूल जाएँगे और दो से तीन मिनट के अंदर आप देखेंगे इनकी साइज से ये डबल हो जाएँगे। तो फिर बस हम इन्हें तेल से बाहर निकाल लेंगे। दोस्तों, साबूदाना फ्राई करते वक्त भी गैस का फ्लेम हाई होगा और तेल बहुत ज़्यादा गर्म होना चाहिए, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है।
अब बस हमने यहाँ पर इन्हें फ्राई कर लिया, इसे भी हम उसी थाल और परात में ट्रांसफ़र कर लेंगे। दोस्तों, इसके बाद हमें फ्राई करनी है मूंगफली। तो मूंगफली को फ्राई करने के लिए हमें तेल गरम इतना ज़्यादा नहीं चाहिए। तो एक मिनट के लिए आप गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दें और इसे लो फ्लेम पर ही फ्राई करें, क्योंकि तेल गरम है काफ़ी और लो फ्लेम पर हमें मूंगफली को चलाते हुए फ्राई करना है, क्योंकि जो मूंगफली होती है ना, अगर वो जल जाएँगी तो उनका कड़वापन आ जाएगा। तो ध्यान रखें, इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर टर्न करते हुए ही हमें फ्राई करना है और एक से डेढ़ मिनट के अंदर ही हमारी जो ये मूंगफली है बढ़िया सी सुनहरी होकर क्रैक हो जाएँगी। तो बस अब हम इसे भी तेल में से बाहर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर गैस का फ्लेम भी लो होना चाहिए और इसे टर्न करते हुए आपको फ्राई करके रेडी कर लेना है। मूंगफली जले ना, इस बात का ध्यान दीजिएगा। अगर तेल बहुत ज़्यादा गर्म हो ना तो उसे बिल्कुल लो कर दीजिएगा। किशमिश भी मैंने यहाँ पर ले ली है, दो बड़े चम्मच लिए हैं। इस पे भी हमें ध्यान देना है, लो फ्लेम पर ही एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे चलाते हुए। और देखिए जैसे ही हमारी किशमिश फूलेंगी हम इन्हें फटाफट तेल से बाहर निकाल लेंगे। आप देखिए चीज़ें आसान है, बस कुछ चीज़ों का ध्यान देना है कि किसे हमें हाई फ्लेम पर फ्राई करना है, किसे हमें लो फ्लेम पर और कैसे फ्राई करना है। एक मिनट के अंदर हमारी किशमिश रेडी हो चुकी है। इसे भी उसी थाल में हम यहाँ पर ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इसलिए मैंने बड़ा सा थाल ले लिया था ताकि मुझे मिक्स करने में आसानी हो और ये वाली नमकीन है ना घर में सभी को बहुत पसंद आती है, इसलिए मैंने ज़्यादा क्वांटिटी में बनाई है। अब उसी तेल में लो टू मीडियम फ्लेम पर मैंने यहाँ पर तीन बड़े चम्मच काजू और एक बड़े चम्मच बादाम ले लिया है। इसे भी चलाते हुए सिर्फ एक मिनट के लिए हम इसे कुक करेंगे। जैसे ही आप देखें कि इसका रंग हल्का हल्का चेंज हो रहा है, बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ हल्का सा सुनहरा हुए, उस स्टेज पर ही आप इसे बाहर निकाल लें छलनी में। और ये देखिए हमारे काजू बादाम बढ़िया से क्रिस्प होकर सुनहरे रंग पर आ चुके हैं। इसे भी लो फ्लेम पर चलाते हुए हमें फ्राई करना है। सेम थाल में हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब लास्ट में गैस का फ्लेम हमने ऑलमोस्ट लो कर दिया या बंद कर दिया है। बस हमें कड़ी पत्ते फ्राई करने हैं और फटाफट से तेल से हमें इसे बाहर निकाल लेना है। ये करी पत्ते ना इस रेसिपी में बहुत बढ़िया फ्लेवर देते हैं, एक बढ़िया सी खुशबू भी देते हैं, तो आप इन्हें ज़रूर ऐड कीजिएगा। अब यहाँ पर हमने सब कुछ एक ही थाल में डाल दिया है दोस्तों। अब हम यहाँ पर नमक डालेंगे, सेंधा नमक एक बड़ा चम्मच या एक टीस्पून के करीब, जितनी भी क्वांटिटी में आप बना रहे हैं स्नैक्स। और एक बड़ा चम्मच हमने यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर डाला है। और बहुत ही हल्के हाथों से या तो चम्मच से या फिर बल बहुत ही हल्के हाथों से आप इसे मिक्स करें ताकि जो हमारे लच्छे हैं वो टूटे ना। अब यहाँ पर दोस्तों आप देखिए कितनी परफेक्ट नमकीन हमारी बनकर तैयार हुई है। और इसकी खासियत यह है कि आप इसे एक बार बनाइए और नौ दिन तक बड़े आराम से खा सकते हैं। इसे फ्राई करने के बाद ना आप इसे छोड़ दीजिएगा इसी थाल में, उससे क्या होगा, ये ठंडी हो जाएँगी। जब ये पूरी तरह से ठंडी हो जाए ना, बिल्कुल इसमें नमी मतलब गर्माहट बिल्कुल भी ना हो, उसके बाद किसी भी प्लास्टिक के कंटेनर में या स्टील के कंटेनर में एयर टाइट कंटेनर हो, उसमें पानी की एक बूंद भी ना हो, बढ़िया से साफ़ किया हो, उसमें आप इसे डालिए और बड़े आराम से हफ्ते दस दिन तक आप इसे खा सकते हैं। इवन मैं बताऊँ, ये इतनी टेस्टी बनती है ना कि जब भी आप इसे बनाएंगे ना, दो तीन दिन में ही सब इसे खाकर ख़त्म कर देंगे। बच्चों को भी ये रेसिपी बहुत पसंद आती है। तो इस नवरात्रि आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए आलू के लच्छे कितने क्रिस्पी बने हैं, फटाफट से टूट रहे हैं और बिल्कुल भी ऑयली नहीं है। तो मेरी टिप्स और ट्रिक्स आपके काम आएंगी। आप इस रेसिपी को मेरे तरीके से ज़रूर बनाना और आप सभी को मेरी तरफ से नवरात्रि की शुभकामनाएं। बोलो जय माता दी।